हेलो दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूट्व चैनल में दोस्तों आपने तत्काल टिकेट और प्रेमियम तत्काल टिकेट का नाम तो सुना ही होगा जब आप किसी टिकेट एजेंट के पास टिकेट बनवाने जाते हैं तो वे एजेंट तत्काल टिकेट बनाने के आप से पेसे ज्यादा लेता है आखिर तत्काल टिकेट का रेट इतना महंगा क्यों होता है आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा की तत्काल टिकेट और प्रेमिम तत्काल टिकेट में और क्या-क्या अंतर होता है वीडियो बहुत important होने वाली है वीडियो को बिल्कुल भी skip ना करें दोस्तो अगर आपने भी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे आने वाली वीडियो का notification सबसे पहले आप तक पहुँचे चलिए शुरू करते हैं दोस्तो ततकाल टिकेट बनाते टाइम ततकाल टिकेट कनफोर्म भी बन जाता है लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि ततकाल टिकेट में वेटिंग भी आ जाती है लेकिन प्रेमियम तत्काल टिकेट बुकिंग करते टाइम प्रेमियम तत्काल टिकेट में वेटिंग नहीं आती प्रेमियम तत्काल में जो भी टिकेट बनता है वो कनफर्म ही बनता है तत्काल टिकेट और प्रेमियम तत्काल टिकेट कैसे बुक होता है इस पर मैंने आल्रेडी पहले ही एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है आप उस लिंक पड़ जाकर वे वीडियो देख सकते हैं ततकाल टिकेट में आप 5-10 साल तक के बच्चे का हाफ टिकेट बना सकते हैं लेकिन प्रेमियम ततकाल में 5-10 साल के बच्चे का आधा टिकेट नहीं बन सकता प्रेमियम ततकाल टिकेट में इंडियन रेलवे 5-10 साल के बच्चे को पूरी सीट ही देता है और इंडियन रेलवे को पूरी सीट का चार्ट देना होता है प्रेमियम तत्काल टिकेट बुकिंग करते टाइम टिकेट कनफर्म होने के 99% चांस होते हैं इसलिए जब भी आप कोई टिकेट बनाओ तो प्रेमियम तत्काल में भी लगा के रखो तत्काल टिकेट और प्रेमियम तत्काल टिकेट में एक अंतर ये भी होता है कि अगर किसी ततकार टिकिट का फेयर मतलब उस टिकिट का रेट टिकिट पर 1000 रुपीय है तो वे टिकिट आपको 1000 रुपे का ही मिलेगा ततकार टिकिट की बुकिंग में टिकिट के पैसे नहीं बढ़ते जो टिकिट पर रेट होता है वही टिकिट का रेट मिलता है लेकिन प्रेमियम ततकाल टिकेट बुकिंग करते टाइम उस टिकेट का रेट बढ़ता रहता है जितना आपका टिकेट लेट बुक होएगा उतना ही उसका रेट बढ़ता जाएगा कभी कभी ऐसा होता है प्रेमियम तत्काल टिकेट बनाते टाइम प्रेमियम तत्काल टिकेट का रेट नॉर्मल तत्काल टिकेट के जितना भी हो जाता है होली, दिवाली, ईद या और इसी तरह के तिवारों पर प्रेमियम तथकाल का टिकेट का रेट 40-50% तक बढ़ जाता है प्रेमियम तथकाल टिकेट का बुकिंग का टाइम नोर्मल तथकाल के साथ शुरू होता है A.C. किलास का टाइम सुभा 10 बजे शुरू होता है और नोन A.C. किलास मतलब सिलिपर किलास का टाइम सुभा 11 बजे शुरू हो जाता है प्रेमियम तथकाल का कोटा इंडियन डेलवे ने किसी किसी ट्रेन में एड किया हुआ है दोस्तों अगर आपके मन में रेलवे से रिलेक्टेट कोई भी सवाल है तो आप कमेंट्स बोक्स में पूँछ सकते हैं और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें तो मिलते हैं के लिए वीडियो में एक नहीं वीडियो के साथ